Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल पे आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the typhoid fever. तो TYPHOID FEVER डिसीज के ऊपर ये हमारा पार्ट टू वीडियो लेक्चर है एंड ये पार्ट टू के अंदर हम स्पेशली कवर करेंगे DIAGNOSIS के बारे में कि किस तरह से ये डिसीज़ को डायग्नोस किया जाता है और उसके लिए जो काफ़ी पॉपुलर जो टेस्ट है कि जिसको कहा जाता है विडाल टेस्ट, तो उसके बारे में हम आपको प्रॉपर डिटेल जानकारी देंगे कि किस तरह से विडाल टेस्ट परफॉर्म की जाती है, किस तरह से वो पॉजिटिव या नेगेटिव होता है। तो विडाल टेस्ट के बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे। फिर ऑल्सो अबाउट द TREATMENT कि किस तरह से TYPHOID का हम TREATMENT करते हैं, कि जिसके लिए मेडिसिन्स का भी ऑप्शन अवेलेबल है कि जब किसी को ये हो जाता है डिसीज तो किस तरह से आप मेडिसिन से उसको ट्रीट करते हैं, एंड वैक्सीन्स के जिससे पेशेंट को हम या फिर किसी भी पॉपुलेशंस को ये वैक्सीन्स दे देंगे जिससे हम ये डिसीज़ को होने से रोक सकते हैं। मतलब कि जो प्रिवेंशन के स्टेप के तौर पे ये हम TYPHOID FEVER के वैक्सीन भी अब अवेलेबल है। तो ये सभी पॉइंट्स को हम डिटेल में कवर करेंगे of our topic TYPHOID FEVER की। ये हमारा पार्ट टू वीडियो लेक्चर है। जो स्टूडेंट डायरेक्टली पार्ट टू देख रहे हैं तो वो PHARMAROCKS के चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिए कि जहाँ पे आपको TYPHOID FEVER का पार्ट वन लेक्चर मिल जाएगा, एज वेल एज आपको पैथोफिजियोलॉजी में काफ़ी इंटरेस्ट है और अलग-अलग डिसीजेस के बारे में सीखना है तो पूरी एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको पैथोफिजियोलॉजी की, GPAT related, NIPER, DI, PHARMACIST सभी एग्जाम के प्रिपरेशंस के नौ सौ से भी ज़्यादा वीडियो लेक्चर्स आपको चैनल पर मिल जाएंगे। तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करिए and also press on the bell icon and never miss any video of PHARMAROCKS कि जितने भी अलग-अलग पॉपुलर डिसीज है like jaundice, inflammatory bowel disease, peptic ulcer, फिर कैंसर, उसके बाद hepatitis, constipation, diabetes, diarrhoea, rheumatoid arthritis, leprosy, fever, cough, cold, headache, vomiting, acidity, headache, gas problem, dry cough, wet cough, tuberculosis and अब TYPHOID. तो ये वीडियो लेक्चर में हम TYPHOID के बारे में स्टडी करेंगे और ये है पार्ट टू वीडियो लेक्चर। तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेटिव वीडियो लेक्चर्स आपके लिए अवेलेबल है, वो भी एक्सेस करिए। तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करिए, press on the bell icon and use our app PHARMAROCKS Android app on Google Play and Apple iPhone app on App Store के। अगर आप एंड्रॉयड यूज़र हैं तो गूगल प्ले स्टोर पर से आप डाउनलोड करिए, अगर आप आईफोन यूज़ करते हैं तो ऐप स्टोर पर से करिए।
स्टडी मटेरियल आपको मिल जाएगा, test series and the video lecture. तो ये सभी कंटेंट को आप अच्छे से एक्सेस कर सकते हैं PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। तो डाउनलोड करिए app PHARMAROCKS Android app on Google Play, Apple iPhone app on App Store. तो TYPHOID FEVER के जो हमने देखा कि typhoid is a bacterial infection that leads to high fever, diarrhoea and vomiting. It can be fatal, मतलब कि वो ऐसी बीमारी है कि वो समझे कि प्रॉपर समय चलते उसकी TREATMENT ना हो तो वो जानलेवा भी साबित हो सकती है, because उसके सिम्टम्स ही ऐसे हैं कि इट कैन बी फैटल, वो काफ़ी डेंजरस साबित हो सकती है, जानलेवा बीमारी बन सकती है और इसके कारण पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। तो स्पेशली होता है Salmonella टाइफी नाम के bacteria के कारण कि जो किसी भी पर्सन के अंदर फैलता है due to the contaminated food and drinking water की कोई भी व्यक्ति TYPHOID से संक्रमित कब होता है या फिर Salmonella टाइफी नाम के bacteria से कब संक्रमित होता है, तो जब contaminated food and drinking water हम लेते हैं कि जिसके अंदर ये Salmonella टाइफी प्रेजेंट थे। और दूसरी चीज़ कि जब आपको हाइजीनिक, हाइजीनिसिटी मेंटेन करने की आदत नहीं है, प्रॉपर आप हैंड वॉशिंग को अवॉइड करते हैं एंड ऐसी जगह की जहाँ पे हैंड वॉशिंग बहुत ही कम है, लेस फ्रीक्वेंट है, तो वहाँ के लोग ये डिसीज से ज़्यादा से ज़्यादा इन्फेक्टेड हो सकते हैं। तो ये हमने जाना था TYPHOID के bacteria के बारे में, एस टाइफी bacteria की जो स्पेशली रिस्पॉन्सिबल है और ये ज़्यादा से ज़्यादा हमारे एंटेरिक पोर्शन के जो इंटेस्टाइन के अंदर जो है वो अपनी अच्छे से ग्रोथ करते हैं एंड वहीं पे वो जीवित भी रह सकते हैं। एज वेल एज इंटेस्टाइन के साथ वो ब्लड स्ट्रीम के अंदर भी जीवित रह सकते हैं एंड सिर्फ ह्यूमन टू ह्यूमन और वो भी उसके अलग-अलग डिस्चार्ज जैसे कि like urine, saliva, faeces, blood वगैरह के कारण ये one person to another person फैल सकता है थ्रू द डायरेक्ट कॉन्टैक्ट। और कोई एनिमल से नहीं फैलता, तो ये पॉइंट आपको खास याद रखना है कि कोई एनिमल से ये डिसीज़ नहीं फैलती। उसके सिम्टम्स हमने देखे थे कि काफ़ी हाई फीवर रहता है, headache, weakness, fatigue, muscle aches, sweating, dry cough, loss of appetite, abdominal pain, diarrhoea और constipation, rashes and extremely swollen abdomen. तो अब जो हमारा आज का मेन टॉपिक है पार्ट टू वीडियो लेक्चर का, तो वो है DIAGNOSIS कि जब कोई पर्सन ये TYPHOID से संक्रमित हुआ है तो वो हमें पता कैसे चलता है, तो उसके लिए है DIAGNOSIS। तो प्राइमरी DIAGNOSIS तो आप उसके जो साइन एंड सिम्टम्स होते हैं कि आप साइन और उसके सिम्टम्स वो चेक करके उसके प्राइमरी DIGNOSIS तो करते हैं, बट जब आपको प्रॉपर उसका कंफर्मेशंस करना है तब परफॉर्म करने पड़ते हैं अलग-अलग टेस्ट। तो वो टेस्ट के अंदर जो फेमस है वो है Widal test, that is a Widal test. तो DIAGNOSIS of TYPHOID FEVER can usually be confirm by analysing the samples of blood, कि स्पेशली जो भी इन्फेक्टेड पर्सन है उसका जो ब्लड सैंपल है वो लिया जाता है एंड उसका हम प्रॉपर एनालिसिस करते हैं। ब्लड सैंपल के अलावा आप उसके स्टूल सैंपल भी ले सकते हैं as well as the sample of a urine. तो ये सभी के अंदर ये एस टाइफी bacteria प्रेजेंट हो सकते हैं कि अगर पर्सन इन्फेक्टेड है टाइफी से, Salmonella टाइफी bacteria से, तो ज़रूर ये टेस्ट जो है वो आएगी पॉजिटिव, because ये bacteria जो है वो प्रेजेंट होंगे वो पर्सन के ब्लड के अंदर, उसके स्टूल के अंदर या फिर उसके यूरिन के अंदर। तो ये टेस्ट के अंदर स्पेशली जो ब्लड, यूरिन और स्टूल के जो सैंपल में से जो bacteria होते हैं उनको आइसोलेट करके उनका अलग से एक कल्चर डेवलप करके जो फर्दर वो टेस्ट परफॉर्म की जाती है। तो this will be examine under the microscope for Salmonella typhi bacteria that causes the condition. तो जब आप अंडर द माइक्रोस्कोप चेक करते हैं और माइक्रोस्कोप के अंदर आपको ये bacteria समझो कि देखने को मिल जाते हैं Salmonella टाइफी, तो ये कंफर्म करेगा कि पर्सन जो है वो इन्फेक्टेड है from the Salmonella typhi bacteria और टाइफी है तो कंफर्म हो जाता है typhoid. The bacteria aren't always detected the first time, so you may need to have a series of test. तो ये पॉइंट आप यहाँ पे काफ़ी इम्पोर्टेंट है ये डिसीज के बारे में कि, uh, need to have series of test. कोई एक टेस्ट से ये कंफर्म नहीं होगा। ये खास आपको ये बात ध्यान रखनी है कि समझे कि आप विडाल टेस्ट एक टाइम करवाते हैं फर्स्ट टाइम, तो विडाल टेस्ट जो है वो फर्स्ट टाइम करवाया, आ रहा है नेगेटिव, सेकंड टाइम भी रिजल्ट नेगेटिव, थर्ड टाइम भी नेगेटिव, बट जब उसका सीरीज फोर्थ टाइम आप कराते हो तो वो पॉजिटिव आ सकता है। तो ज़रूरी नहीं कि एक ही टेस्ट से आपका ये डिसीज़ डायग्नोस हो जाए, आपको need to have a series of test. The bacteria aren't always detected the first time. तो Salmonella टाइफी ऐसे bacteria है कि DIAGNOSIS के दौरान फर्स्ट टाइम वो कभी भी डिटेक्ट नहीं होते। इवन फर्स्ट नहीं, सेकंड या थर्ड टाइम भी कई बार वो उनकी जो टेस्ट है वो नेगेटिव आती है और फिर समझे कि आप फोर्थ टेस्ट करवाते हैं तो वो फिर बनता है पॉजिटिव। तो सिम्टम्स जो है वो धीरे धीरे डेवलप होते हैं। शुरुआत में सिर्फ माइल्ड फीवर होता है और फिर धीरे धीरे जो फीवर है वो इंक्रीज होता है कि जो हमने उसके सिम्टम्स के अंदर देखा कि सिम्टम्स के अंदर fever that starts the low, कि शुरुआत में तो फीवर काफ़ी लो होता है and increase daily and reach high as 104.9 degree Fahrenheit. तो यही है important regarding the typhoid diagnosis. तो ये है विडाल टेस्ट कि जिसके अंदर जो है वो ब्लड कल्चर की जो अलग अलग यहाँ पे लिखे कि zero, first week, second week, fourth week, fifth, उससे भी ज़्यादा। तो कंटिन्यूसली वीक वाइज आपको जो है वो टेस्ट करवाने रहते हैं कि ब्लड कल्चर की जिसका पॉजिटिविटी आ सकती है 80 टू 90 परसेंट, फीसिस कल्चर 80 परसेंट, फिर 50 परसेंट, फिर डिक्रीज पॉजिटिविटी। यूरिन कल्चर के अंदर भी आपको 25 परसेंट या फिर 10 परसेंट एंड बोन मैरो। तो ये है विडाल टेस्ट की जिसके अंदर जो है वो एक सेरोलॉजिकल टेस्ट कहा जाता है। विडाल टेस्ट स्पेशली है क्या? तो विडाल टेस्ट एक ऐसा टेस्ट है कि वो सेरोलॉजिकल टेस्ट कहा जाता है for enteric fever. Widal test पे ऊपर एक हम एक अलग से आपका लेक्चर बनाएंगे कि उसके अंदर हम डिटेल में सिर्फ और सिर्फ विडाल टेस्ट ही कवर करेंगे कि किस तरह से वो डिटेल में कैसे परफॉर्म की जाती है और किस तरह से उसका रिजल्ट जनरेट होता है। वो एक अलग से डिटेल लेक्चर होगा, बट अभी पैथोफिजियोलॉजी रिलेटेड हम समझ लेते हैं विडाल टेस्ट को। तो विडाल टेस्ट एक सेरोलॉजिकल टेस्ट है कि यहाँ पे भी हम देख सकते हैं कि विडाल टेस्ट और यहाँ पे टिक किया है, मतलब कि that is confirm positive, कि जो भी पर्सन का जो अपने ब्लड या फिर प्लाज्मा लिया था उसके लिए जो विडाल टेस्ट परफॉर्म की। तो विडाल टेस्ट को विडाल ही क्यों कहा जाता है? तो in 1896, 1896 it is name after its inventor, तो जिसने ये डिसीज, ये टेस्ट को फाइंड किया जॉर्ज फर्नांड विडाल, उनके नाम पर से ये डिसीज, ये टेस्ट का नाम पड़ा Widal test. Is an direct sorry indirect agglutination test. Agglutination test है ये कि जो इनडायरेक्ट है फॉर ENTERIC FEVER, कि जिसको हम कहते हैं typhoid fever and undulant fever. Bacteria causing typhoid fever is mix with serum, कि जो बैक्टीरिया है उसको हम क्या करते हैं, मिक्स करते हैं किसके साथ, तो सीरम कंटेनिंग स्पेसिफिक एंटीबॉडीज, कि जो स्पेसिफिक एंटीबॉडीज वाले सीरम के अंदर हम ये बैक्टीरियाज को मिक्स करते हैं, obtain from an infected individual, कि जो भी इन्फेक्टेड व्यक्ति है कि आपको लगता है कि उसके अंदर Typhoid के बैक्टीरिया प्रेजेंट हो सकते हैं, आपको लगता है ऐसा साइन एंड सिम्टम्स पर से, तो आगे कंफर्मेटिव जो टेस्ट जो परफॉर्म की जाती है वो है Widal test for the typhoid. तो अब टेस्ट समझे कि पेशेंट के कंफर्म है, पॉजिटिव है, तो अब किस तरह से Typhoid की आप TREATMENT करोगे। The only effective TREATMENT for typhoid is antibiotics. Antibiotic इसलिए कि ये जो डिसीज़ है वो बैक्टीरियल डिसीज़ है, कि जो बैक्टीरिया के कारण उसका इन्फेक्शन होता है और इसी के कारण जो एंटीबैक्टीरियल जो हम कहते हैं कि लाइक सिप्रोफ्लॉक्सासिन, कि जो फ्लोरोक्विनोलोन्स क्लास की एंटीबायोटिक्स ड्रग है, फिर सेफ्ट्रिएक्सोन, ये दोनों काफ़ी इफेक्टिव है Typhoid के अंदर। The most common use are ciprofloxacin for non pregnant adult and ceftriaxone. Other than antibiotic, it is important to rehydrate by drinking adequate water. Patient को रिहाइड्रेट कर सकते हैं आप प्रॉपर ड्रिंकिंग वाटर देके, उसके अंदर बॉडी के अंदर हाइड्रेशन अच्छे से सेटअप रखना जरूरी है। And in more severe cases where the bowel has become perforated, surgery may require, कि सर्जरी भी की जाती है कि अगर काफ़ी डैमेज हो जाते हैं आपके बाउल की, जो इंटेस्टाइनल फीवर भी हम कहते हैं Typhoid, क्योंकि जो स्पेशली बाउल को डैमेज करता है, ऐसा फीवर की जो स्पेशली बाउल के अंदर काफ़ी डैमेज करता है, diarrhea होता है या फिर कॉन्स्टिपेशन, स्पेशली जो लेयर है बाउल के एपिथेलियल सेल है उसके म्यूकोजल मेम्ब्रेन वो काफ़ी डैमेज होता है कि उसको ट्रीट करने के लिए फिर सर्जरी ही ज़रूरी होती है। और जो मेडिसिन्स की जो बैक्टीरिया है उसको बॉडी में से एक्सपेल आउट करवाने के लिए उसकी ग्रोथ इनहिबिट कर देने के लिए। तो सिप्रोफ्लॉक्सासिन आपके लिए काफ़ी वाइडली यूज़ होने वाला एंटीबायोटिक है जिसकी फिल्म कोटेड टैबलेट्स अवेलेबल होती है, एज वेल एज सेफ्ट्रिएक्सोन की जिसके इंजेक्शन अवेलेबल है वन ग्राम उसकी स्ट्रेंथ, और ये रहेगी मेडिसिन्स आर एक्स प्रिस्क्रिप्शन ड्रग रहेंगे, विदाउट प्रिस्क्रिप्शन आपको ये नहीं मिलेगी कि आर एक्स ओनली कि सेल्फ मेडिकेशन नहीं करना है Typhoid के अंदर, R X only proper diagnosis के साथ आपको जो भी ज़रूरी है डोज वही लेना है। और antibiotics because this is one type of bacterial infection, जिसके कारण एंटीबैक्टीरियल एंटीबायोटिक्स जो है वो सबसे ज़्यादा प्रीफर किए जाते हैं। तो commonly prescribe antibiotics are ciprofloxacin, फिर सिप्रोफ्लॉक्सासिन जैसे ही ओफ्लॉक्सासिन की जो फ्लोरोक्विनोलोन्स क्लास की ही ड्रग है एंटीबायोटिक्स के अंदर, सेफ्ट्रिएक्सोन एंड क्लोरामफेनिकॉल जो है वो हम यूज़ करते हैं। तो ओफ्लॉक्सासिन की वो भी आर एक्स ओनली है, एज वेल एज सिप्रोफ्लॉक्सासिन। और जो बाकी के जो सिम्टम्स है कि जो फीवर कंटिन्यूसली है तो फीवर के लिए एंटीपायरेटिक एनाल्जेसिक जो है वो पैरासीटामोल काफ़ी सेफ रहेगा पेशेंट के लिए। और साथ में vomiting के भी सिम्टम्स है तो डॉमपेरिडोन फॉर vomiting आप दे सकते हैं। उसके अलावा सिम्टम्स बेस्ड जो हेडेक्स है, कॉन्स्टिपेशन या फिर diarrhea है, तो diarrhea के रिलेटेड भी कोई मेडिसिन हम दे सकते हैं कि जो diarrhea के अंदर हम यूज़ करते हैं कि जिससे पेशेंट के diarrhea भी हम कंट्रोल कर सके। कॉन्स्टिपेशन है तो कॉन्स्टिपेशन रिलेटेड भी मेडिसिन दे सकते हैं विथ सिप्रो ओफ्लॉक्स या फिर सेफ्ट्रिएक्सोन की जो भी पेशेंट को दे रहे हैं। तो वॉमिस्टॉप की जो सिप्ला की प्रोडक्ट है वो का वो भी काफ़ी फेमस है, डॉमपेरिडोन के टैबलेट्स की vomiting है, फीवर है तो ये दोनों कॉम्बिनेशन जो है वो यूज़ कर सकते हैं। ड्राई कफ भी है तो पेशेंट डेक्स्ट्रोमेथोर्फान की कफ सिरप भी ले सकता है। तो ये है proper treatment of this disease typhoid. अब जान लेते हैं उसके वैक्सीन के बारे में कि जब आपको प्रिवेंट करना है तो वैक्सीनेशन भी ज़रूरी है। तो different vaccine available to prevent the typhoid fever के, जिसके अंदर एक पॉपुलर है Vivotif is one of them typhoid vaccine live oral T Y twenty one A उसको कहा जाता है कि जिसके अंदर live vaccine against typhoid fever. यहाँ पे आप उसका कवर देख सकते हैं कि मैं उसको हाईलाइट करता हूँ Vivotif live vaccine against typhoid fever, three enteric coated capsule. ये देख सकते हैं आप, ये नंबर वन, सेकंड और थ्री, टोटल तीन यहाँ पे कैप्सूल्स हमें दी गई है कि जो विवाटिप की है, जिसके कारण उसको Typhoid पिल्स भी कहा जाता है, also known as a typhoid pills. It is made from attenuated live bacteria. The vaccines provide up to five years protection. पाँच साल तक का आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है ये vaccination of typhoid and it approval for use in individual over six year old. तो ये था रिगार्डिंग विवोटिफ। विवोटिफ के अलावा भी और जो वैक्सीन अवेलेबल है like Peda Typh, typhoid conjugate vaccine as per IP Indian pharmacopoeia, typhoid fever vaccine की जो लाइव वैक्सीन है आर एक्स ओनली, तो वो भी जानते हैं कि उसका दो जो दूसरे वर्जन्स की टाइपी बार टी सी वी, यहाँ पे देख सकते हैं कि typhoid V I type bar T Y P B A R, single dose at nine to twelve through twenty three months follow by a booster at two years of age. तो ये है उसका सिंगल डोज और उसका बूस्टर डोज। पैडा टाइप की जो सेकंड है उसका option Peda type single dose at nine to twelve through twenty three months follow by a booster dose at two years of age. तो ये था vaccination schedule of this typhoid vaccine की जो वैक्सीन्स भी अवेलेबल है रिगार्डिंग दिस Typhoid के Typhoid के TREATMENT के लिए medicines as well as preventions के लिए वैक्सीनेशन भी अवेलेबल है। तो ये हमने डिटेल में स्टडी की रिगार्डिंग दिस इज Typhoid. तो ऐसे ही और वीडियो लेक्चर्स के लिए PHARMAROCKS का व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लिए। Nine four two six one eight zero eight three six हमारा व्हाट्सएप नंबर। तो आपका आपका नाम एंड सेंड करना है साथ में सिटी नेम, और ये नंबर पे आप व्हाट्सएप कर दीजिए व्हाट्सएप ग्रुप्स ज्वाइन करने के लिए। तो this is the WhatsApp number. Also use the app PharmaRocks, subscribe the channel, download this app PharmaRocks Android app on Google Play as well as Apple iPhone app on App Store. Access the study material, test series and the video lectures. So good luck and all the best.